सिंपल है, उसके लिए आप आज हम Discrete Series की बात करेंगे। अगर आपको Discrete Series दी जाती है उस केस में स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे सॉल्व किया जाए वो हम विद एग्जांपल देखेंगे। स्टैट्स की जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करता हूं उन हर एक वीडियो में मैं आपको सिंपल एक बात बताता हूं कि स्टैट्स डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिर्फ फॉर्मूला लर्न करना है। एक बार फॉर्मूला लर्न हो जाए तो उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। सो स्टैट्स में बहुत सारे टीचर्स ऐसे हैं जो आपको स्टेप्स बताना शुरू कर देते हैं कि फर्स्ट स्टेप ये है, second, third, fourth, fifth, sixth step ये है, जिसकी वजह से आप कंफ्यूज हो जाते हो और स्टेप्स लर्न नहीं कर पाते और सभी स्टेप्स मर्ज हो जाते हैं। तो मैं आपको सिंपली बता रहा हूं कि स्टैट्स के क्वेश्चन प्रैक्टिकल्स सॉल्व करने के लिए आपको किसी भी तरह के स्टेप्स लर्न करने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ फॉर्मूला लर्न करना है। अगर फॉर्मूला आता है तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सो सिर्फ फॉर्मूला लर्न कर लीजिए और कुछ समझने की जरूरत नहीं है। फॉर्मूला अगर आता है तो स्टेप्स जो हैं वो अपने आप डेवलप हो जाते हैं। सो बेसिक जो आपकी प्रॉब्लम है उसको निकाल दीजिए कि स्टेप्स नहीं लर्न हो पाते। मैं कहना चाहूंगा कि इकोनॉमिक्स की स्टैट्स में स्टेप्स हैं ही नहीं, स्टेप्स लर्न करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। सो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले हम Discrete Series को अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि आखिर Discrete Series होती क्या है। Discrete series refers to a series in which frequency is also given along with the x variable. आपको पता है कि इंडिविजुअल सीरीज में हमें सिर्फ एक ही वेरिएबल दिया होता था जिसको हम एक्स वेरिएबल कहते थे, लेकिन अगर एक्स वेरिएबल के साथ आपको फ्रीक्वेंसी भी दी जाती है तो उसको हम बोलते हैं Discrete Series। In this series we do not have class intervals. इसमें हमारे पास दो सीरीज होती हैं, एक एक्स वेरिएबल की और एक फ्रीक्वेंसी की, लेकिन इसमें क्लास इंटरवल नहीं होता। क्लास इंटरवल कौन सी सीरीज में होता है? कॉन्टिन्यूस सीरीज में। Discrete series is also called as frequency array. There are two methods of calculating standard deviation in discrete series. जैसे कि इंडिविजुअल सीरीज में हमने थ्री मेथड्स फॉलो किए थे, direct method, shortcut method, step deviation method. उसके अकॉर्डिंग अगर हम Discrete Series की बात करें तो Discrete Series में दो ही मेथड्स होते हैं, direct method and shortcut method. Steps learn करने की जरूरत नहीं है, जो फॉर्मूला आपको बताऊंगा उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सो, जल्दी से ये हमारे पास डायरेक्ट मेथड का क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें इसका फॉर्मूला अंडरस्टैंड करना है। फॉर्मूला हमारे पास क्या है? Standard deviation equals to under root summation F, F मतलब यहां पर फ्रीक्वेंसी है, bracket x minus mean whole square divided by N. So इसके अकॉर्डिंग आपको ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेना है। तो सबसे पहले आपको स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करने के लिए x में से मीन माइनस करना है। जितनी भी x वैल्यूज हमें यहां पर दी गई हैं इन सब में से आपको मीन माइनस करना है, और आई होप कि मीन कैसे कैलकुलेट करते हैं ये आपको आता होगा। फ्रीक्वेंसी के क्वेश्चन में मीन कैलकुलेट करने के लिए आपके पास फॉर्मूला क्या होता है?
Mean equals to summation F X upon N. इसका मतलब सबसे पहले आपको मीन कैलकुलेट करना पड़ेगा। एक बार मीन आ जाएगा तो उसके बाद सभी वैल्यूज में से आपको मीन माइनस कर देना है। सो मीन कैलकुलेट करने के लिए फर्स्ट स्टेप आपके पास है, आपको एफ और एक्स को मल्टीप्लाई करना है। सो ये हमारे पास एक्स वेरिएबल और ये हमें फ्रीक्वेंसी दी हुई है। मल्टीप्लाई करते जाइए, आपका आंसर आ जाएगा। सो फर्स्ट हमें चाहिए एफ और एक्स का मल्टीप्लीकेशन। सो फर्स्ट हमारे पास आएगा four, twelve, twenty four, fifty, then thirty six, twenty eight और लास्ट में आएगा सिक्सटीन। सो एफ एक्स को मल्टीप्लाई करने के बाद हमें इसका समेशन चाहिए, मतलब टोटल चाहिए। एफ एक्स को मल्टीप्लाई करके टोटल हमारे पास आएगा 170। सो यहाँ पर हम लिख देते हैं 170 डिवाइडेड बाय एन। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एन का मतलब है फ्रीक्वेंसी का टोटल। इंडिविजुअल सीरीज में क्या होता था, नंबर ऑफ आइटम्स हमारा एन हो जाता था, लेकिन यहाँ पर हमें फ्रीक्वेंसी दी हुई है तो फ्रीक्वेंसी का टोटल हमारे पास एन आएगा, जो कि हमें कितना गिवन है 70। सो डिवाइड करने पर हमारे पास मीन आ जाएगा 10। सो अब हमारे पास मीन आ चुका है, इसके अकॉर्डिंग हम अपना सेकंड स्टेप फॉलो कर सकते हैं। सभी एक्स वैल्यूज में से हमें क्या माइनस करना है, मीन। सो यहाँ पर हम अपना सेकंड स्टेप फॉलो कर लेते हैं, एक्स माइनस मीन। सो जितनी भी वैल्यूज हमें दी गई हैं एक्स की, सब में से हमें क्या माइनस करना है, ten. Four minus ten minus six, minus का साइन इग्नोर नहीं करना आपने, माइनस सिक्स। नेक्स्ट हमारे पास आएगा minus four minus two, then zero two four and six. So आपको इन सब में से टेन माइनस करना है। माइनस करने के बाद आपको इसका स्क्वायर कर देना है। सो, हमारे पास ये जो वैल्यू आई है इसका हम स्क्वायर कर देते हैं, एक्स माइनस मीन का स्क्वायर। सो फर्स्ट हमारे पास आ जाएगा thirty six, twenty four, four, zero, four, sixteen and thirty six. इसके बाद आपको क्या चाहिए, जो आपके पास x minus mean करके होल स्क्वायर आया है उसको आपने किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, f के साथ। सो ये हमें x की वैल्यू, f की वैल्यू सॉरी दी हुई है। सो इस f की वैल्यू को आपने मल्टीप्लाई करना है ये स्क्वायर के साथ। सो 36 मल्टीप्लाई 1, फर्स्ट हमारे पास आ जाएगा 36। सो फर्स्ट आएगा 36, then उसके बाद 2 मल्टीप्लाई 24, यहाँ पर एक हल्की हल्की सी सॉरी मिस्टेक हो चुकी है, ये 16 आएगा, फोर का स्क्वायर सॉरी 16 होता है। सो, इसके अकॉर्डिंग टू मल्टीप्लाई सिक्सटीन ये हमारे पास आ जाएगा thirty two. Then twelve zero twelve thirty two then again thirty six. So simple है, आपको कोई भी स्टेप लर्न लर्न करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि स्टेप्स आपको भूल जाएंगे। आपको फॉर्मूला लर्न करना है जो कि इजी है। फॉर्मूला लर्न करने के बाद आपको अपने स्टेप्स फॉलो कर लेने हैं। सो ये हमारे पास आ चुका है एफ एक्स होल स्क्वायर का आंसर। इसके बाद हमें क्या करना है, इसका टोटल करना है, समेशन। समेशन का साइन दिया गया है। सो ये हमारे पास आ जाएगा 160। सो फॉर्मूले में पुट कर देते हैं अंडर रूट, यहाँ पर हमारे पास आएगा 160 डिवाइडेड बाय 17। सो ये हमारे पास आ जाएगा 9.41 और अंडर रूट करने के बाद फाइनल आंसर हमारे पास आ जाएगा 3.07। इसके अलावा अगर आपको कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस पूछते हैं, कोवेरिएंस, तो उसका फॉर्मूला आपको आता है, वो अप्लाई कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। कोफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन अगर आपको पूछते हैं तो उसका फॉर्मूला भी आपको पता है, standard deviation divided by mean. So standard deviation हमारे पास आया है 3.07 डिवाइडेड बाय मीन, मीन हमारे पास था 10। इसको सोल्व करोगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। सो ये आएगा हमारे पास 0.307। डायरेक्ट मेथड के बाद ऐसे ही शॉर्टकट मेथड में भी आपको स्टेप्स नहीं लर्न करने, सिर्फ फॉर्मूला लर्न करना है, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। सो ये हमारे पास शॉर्टकट मेथड। इसको शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि फर्स्ट पार्ट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर वो आपने नहीं देखा तो आप उसको जाकर देख सकते हैं। जैसा सपोर्ट आपने जोली कोचिंग के चैनल को प्रोवाइड किया था, वैसा ही सपोर्ट आप हमारे इस new channel economics by Jolly coaching को भी प्रोवाइड कीजिए। जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और उनको इन्फॉर्म कीजिए। सो शॉर्टकट मेथड में भी सबसे पहले हमें फॉर्मूला देख लेना है, उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें अपना स्टेप्स जो है वो लर्न कर लेने हैं। सो फॉर्मूला हमारे पास है standard deviation equals to under root summation F D square upon N minus summation F D upon N whole square. So ये होल स्क्वायर और सिंगल ऐसे स्क्वायर में डिफिकल्टी होती है, स्टूडेंट्स को अंडरस्टैंड करने में प्रॉब्लम होती है। सो, इसको कैसे सॉल्व करना है वो अच्छे से अंडरस्टैंड कर लीजिए। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सबसे पहले हमें क्या करना है, डी कैलकुलेट करना है। डी का मतलब होता है डेविएशन, और डेविएशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, अगर आपने मीन चैप्टर किया होगा तो आपको आता होगा। अगर आपको नहीं पता कि डेविएशन कैसे कैलकुलेट करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मीन चैप्टर का भी लिंक दिया गया है, आप उसको जाकर देख सकते हैं।
सो डेविएशन का सिंपल फॉर्मूला होता है, जो भी आपके पास एक्स वेरिएबल होगा उसमें से आपने माइनस कर देनी है एज्यूम्ड वैल्यू। एज्यूम्ड वैल्यू मतलब कोई भी वैल्यू। सो यहाँ पर हमें एक्स वेरिएबल दिया हुआ है one two three four five six seven eight, इसमें से कोई भी वैल्यू आप एज्यूम कर सकते हो। सो, कोई भी वैल्यू फोर हम एज्यूम कर लेते हैं या फिर कोई भी, लेट फाइव। सो फाइव के अकॉर्डिंग हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं। वन माइनस फाइव फर्स्ट आ जाएगा minus four, minus sign ignore नहीं करना है। Two minus five minus three, then two, इसके बाद माइनस माइनस वन जीरो, इसके बाद वन टू और लास्ट में थ्री। सो अब हमारे पास डी आ चुका है। ये हमारा फर्स्ट स्टेप था क्योंकि एफ हमें दिया हुआ है, एन भी हमें पता है, लेकिन डी कैसे कैलकुलेट करते हैं, सबसे पहले डी ही हमें फाइंड आउट करना था। सो डी का मतलब था डेविएशन, डी हमारे पास आ चुका है एक्स माइनस ए, मतलब एज्यूम्ड वैल्यू माइनस करने के बाद। एज्यूम्ड वैल्यू माइनस करने के बाद डी हमारे पास आ चुका है। नेक्स्ट स्टेप हमें क्या चाहिए, हमें डी को स्क्वायर करना पड़ेगा, क्योंकि हमें अगर समेशन एफ डी स्क्वायर चाहिए तो जो हमने डी की वैल्यू कैलकुलेट की है उसका स्क्वायर करना पड़ेगा। सो ये हमारे पास डी की वैल्यू है, इसको हम स्क्वायर कर देते हैं। सो फर्स्ट हमारे पास आ जाएगा sixteen nine four one zero one four and nine. Square करने के बाद नेक्स्ट हमें क्या करना है, एफ से मल्टीप्लाई। सो डी कैलकुलेट किया, डी का स्क्वायर किया, अब उसको एफ से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। सो ये हमारे पास डी स्क्वायर और ये हमारे पास है फ्रीक्वेंसी। सो इन दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फाइव मल्टीप्लाई सिक्सटीन आ जाएगा eighty. Next ten multiply nine ninety, fifteen multiply four sixty. So ऐसे ही सभी वैल्यूज हम कैलकुलेट कर लेते हैं। Twenty zero, then ten multiply one ten, forty, one thirty five. F D square find out करने के बाद हमें उसका टोटल चाहिए, समेशन। सो इसका टोटल हम कर लेंगे, ये हमारे पास वैल्यू आएगी फोर थर्टी फाइव। नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, एफ और डी को मल्टीप्लाई करना है। अब दोनों में डिफरेंस देखो क्या है, यहां पर हमें पहले डी को स्क्वायर करना था, फिर एफ से मल्टीप्लाई करना था, और हमने यही किया। पहले हमने डी फाइंड आउट किया, डी का स्क्वायर किया और डी के स्क्वायर को हमने मल्टीप्लाई किया एफ के साथ, तो हमारे पास आया एफ डी स्क्वायर। अब यहां पर हमारे पास क्या है, ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर है, मतलब स्क्वायर अभी नहीं करना आपने, स्क्वायर बाद में करना है। पहले आपको क्या करना है, डी और एफ को मल्टीप्लाई करना है। सो दोनों की कंफ्यूजन को आपने ऐसे दूर करना है।
फर्स्ट में पहले स्क्वायर करना है, फिर एफ से मल्टीप्लाई करना है और उसका समेशन कर देना है। सेकंड में आपको क्या कह रहे हैं कि स्क्वायर बाद में करना है, पहले हमें सिंगल डी चाहिए और सिंगल डी हमारे पास ऑलरेडी है जो कि हमने यहां पर कैलकुलेट किया था। इस सिंगल डी को हमें एफ से मल्टीप्लाई करना है, फिर उसका टोटल करना है और स्क्वायर तो बाद में करना है। तो इसका मतलब हमें इस वैल्यू को या इस वैल्यू को अब यूज नहीं करना, ये हमारी फाइंड आउट हो चुकी है, हम इसको यहां पर लिख सकते हैं। Standard deviation equals to 435 हमारे पास आया था डिवाइडेड बाय एन, एन मतलब फ्रीक्वेंसी का टोटल और वो हमारे पास है 100 माइनस। अब सेकंड पार्ट जो है वो अभी हमें सॉल्व करना पड़ेगा। सो डी को हमें मल्टीप्लाई करना है एफ के साथ, डी जो कि हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है, सिंपली इसको हमें एफ से मल्टीप्लाई करना है और माइनस का साइन इग्नोर नहीं करना क्योंकि माइनस इसमें है। Minus four multiply by five, so ये हमारे पास एफ डी आ जाएगा और माइनस में ट्वेंटी। ऐसे ही नेक्स्ट आएगा minus thirty, again minus thirty, minus twenty, zero. Next हमारे पास आएगा टेन, ट्वेंटी और लास्ट में forty five. So F D multiply करने के बाद हमें इसका टोटल चाहिए। सो ये हमारे पास है, इसमें नेगेटिव साइड्स का टोटल हम अलग से कर लेंगे और पॉजिटिव का अलग से ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो फर्स्ट यहां पर हमारे पास आएगा माइनस का हंड्रेड, ऐसे इसको भी हम प्लस कर लेंगे, ten, twenty, thirty, thirty and forty five, seventy five. So minus hundred and seventy five, इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर माइनस ट्वेंटी फाइव में आएगा। सो ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन आ गई है समेशन एफ डी। सो यहां पर हम पुट कर देंगे minus twenty five divided by seventeen whole square. So इसको सॉल्व करेंगे, सो ये हमारे पास आ जाएगा four thirty five divided by hundred minus minus one upon four square. इसको कैंसिल कर कर सकते हैं, सॉरी यहाँ पर हंड्रेड आएगा, प्रीवियस क्वेश्चन का हमने यहाँ पर लिख लिया सेवनटीन, हंड्रेड आएगा, एन हमारे पास हंड्रेड है। सो सॉल्व कर लेते हैं इसको, ये हमारे पास आ जाएगा under root four point three five minus, इसको स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन सिक्सटीन आ जाएगा और माइनस का साइन जो है वो हट जाएगा स्क्वायर करने के बाद। So one divided by sixteen, so ये हमारे पास आएगा zero point zero six two five. So four point twenty nine और अंडर रूट करने के बाद आंसर आ जाएगा two point zero seven. So I hope अब Discrete Series में भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी।